Hello engineers, this Robotics Kanti. तो आज आपके लाए है एक आर्डुइनो के जरिए हम लोग वीजीए आउटपुट करेंगे और साथ में एबी जो कि आउटपुट है वो भी करेंगे। तो ये जो आप देख रहे हैं वीजीए आउटपुट और एबी आउटपुट एक ही आर्डुइनो से हम लोग कर सकते हैं और बहुत ही इजी से। इसका कनेक्शन भी ज्यादा जो कि डिफिकल्ट नहीं है, सिर्फ दो रेजिस्टेंस के जरिए हम लोग इसको काम कर सकते हैं। तो अभी चलिए इसको किस प्रकार से हम लोग बना सकते हैं और इसका प्रोग्रामिंग किस प्रकार से अपलोड करते हैं और अपना खुद का पिक्चर भी इसमें डाल के आप वीडियो आउटपुट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का ये video.
Robotics Kanti.
This video sponsored by Altium dot com. यहाँ पे आप लोग आसानी से Schematic बना सकते हैं, PCB डिजाइन कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के गड़बड़ फाइल, बोम फाइल, ये सब कुछ आसानी से क्रिएट कर सकते हैं इस software पे। इस software के ट्रायल के लिए नीचे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करें।
तो सबसे पहले एक ब्रेडबोर्ड पे मैं आर्डुइनो लगा देता हूँ। तो लगाने पर हम लोग इसका Circuit बनाएंगे। तो अभी देखिए ये जो एबी जैक आप देख रहे हैं, ऑडियो वीडियो जैक हम लोग बोलते हैं इसको। इसका जो मीडियल का पिन है, मीडियल पिन से हम लोग एक वायर ले लिया, लेके यहाँ पे दो रेजिस्टेंस एक साथ कनेक्शन कर दिया। देखा आपने, एक ही वायर पे हमने दो रेजिस्टेंस लगा दिया, जो कि वन किलो ओम्स का होगा और एक होगा फोर सेवन जीरो ओम्स का, ठीक है। तो फोर सेवन जीरो ओम्स का एक और वन किलो ओम्स का। तो जो फोर सेवन जीरो ओम्स का रेजिस्टेंस है उसको हम लोग लगाएंगे आर्डुइनो के जो डी सेवन है, डी सेवन के पिन पे हम लोग लगा देंगे। और जो वन किलो ओम्स का होगा वो हम लोग आर्डुइनो बोर्ड के नाइन, जो डी नाइन है उस पर लगाएंगे हम लोग। तो ये दो कनेक्शन हो गया। अभी देखिए एबी जैक पे जो साइड का जो बॉर्डर का जो पिन है उससे हम लोग एक वायर ले लिया, उसको हम लोग ग्राउंड पे लगा देंगे। मतलब ये ग्राउंड है तो इसको हम लोग आर्डुइनो बोर्ड पे ग्राउंड पे लगा देंगे। तो लगाने के बाद ये जो एबी जैक है वो कंप्लीट हो गया है। अभी एबी जैक का जो दूसरा सर है उसको हम लोग लगाएंगे, जो टीवी है, टीवी के वीडियो के इन पे लगाएंगे हम लोग। तो ऑडियो वीडियो का जो आउटपुट है वो तो दो रेजिस्टेंस के जरिए हम लोग कर दिया है आर्डुइनो से। तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं जो कि वीजीए पोर्ट का आउटपुट किस पर से करते हैं। यहाँ पे बहुत सारे पिन है, टोटल पंद्रह पिन इस पे है, ठीक है। तो हम लोगों को सभी पिन का कनेक्शन करने की जरूरत नहीं है, कुछ पिन की जरूरत होगा। तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, इस प्रकार से हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे जो एक नंबर पिन है इसको हम लोग रेड कर देंगे, मतलब रेड सिग्नल देंगे। उसके बाद दो नंबर को ग्रीन, उसके बाद तीन नंबर को ब्लू, मतलब तीन कलर हम लोग इस पे डाल सकते हैं, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर पे। और तीनों कलर हम लोग जो कि आर्डुइनो का कनेक्शन करेंगे, आर्डुइनो पे लगाएंगे। जो कि रेड होगा वो होगा बारह नंबर पिन पे, उसके बाद ग्रीन होगा ग्यारह नंबर पे, उसके बाद ब्लू होगा जो कि दस नंबर पिन पे। उसके बाद हम लोग लगाएंगे जो पांच नंबर पिन है वो ग्राउंड कर देंगे और मिडिल का सारे पिन ग्राउंड कर देंगे।
और इस तरफ जो पिन है सभी की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम लोगों को जो कि तेरह नंबर और चौदह नंबर जो पिन है उसकी जरूरत है। तो तेरह नंबर चौदह नंबर क्या करेगा, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का काम करेगा, मतलब पिक्चर का हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का जो काम करते हैं वो करेगा, सिग्नल देगा, ठीक है। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल को हम लोग लगाएंगे जो कि आर्डिनो के जो सात नंबर और छह नंबर है उस पर लगा देंगे। तो इसी कनेक्शन से हम लोग करेंगे। तो आपको डिस्प्ले पे जो कि Circuit डायग्राम दिख रहा होगा, इसी स्टाइल से हम लोग इसका आउटपुट करेंगे। तो मेरा एक पिछला वीडियो था जिस पर ऑडियो वीडियो आउटपुट है, ठीक है। तो मैंने आज का जो वीडियो है उस पर ऑडियो वीडियो आउटपुट भी कर दिया है, साथ में वीजीए आउटपुट भी कर दिया है। मतलब आप टीवी पे भी आउटपुट कर सकते हैं आर्डिनो के जरिए, और आर्डिनो के जरिए आप Computer के मॉनिटर के भी, भी आउटपुट कर सकते हैं। और इस पर आप छोटा छोटा वीडियो क्लिप बना के भी आप इस पर देख सकते हैं। तो एक ही आर्डिनो से ये काम कर सकते हैं, कोई भी कन्वर्टर की जरूरत नहीं है। इसका सिर्फ कनेक्शन जो है वो अलग होगा, लेकिन प्रोग्रामिंग सेम ही होगा। तो चलिए आप लोगों को अभी दिखाते हैं किस प्रकार से इसका प्रोग्रामिंग हम लोग कर सकते हैं अपने Computer पे, वो आप लोगों को दिखाते हैं और कनेक्शन भी आपको साथ में साथ आपको दिखा देंगे। तो चलिए Computer पे चलते हैं। तो स्क्रीन पे आप लोग सीखेंगे किस प्रकार से इसको अपलोड करते हैं। तो देखिए स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन लाइब्रेरी है, तीनों लाइब्रेरी को हम लोग इस आर्डिनो पे अपलोड करेंगे। वो करेंगे यहाँ पे स्केच पे जाएंगे, इंक्लूड लाइब्रेरीज पे जाएंगे और ऐड टू जिप लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम लोग जो लाइब्रेरी, ये जो लाइब्रेरी है जहाँ पे रखा है, इसको एक एक करके सिलेक्ट करेंगे। करने के बाद ओपन करेंगे तो ये जो कि है वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो मैंने रखा है डेस्कटॉप पे, तो डेस्कटॉप पे जाके करंट यहाँ पे जाके हमने रखा है टीवी आउट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तीनों लाइब्रेरी हम लोग एक एक करके इंस्टॉल करेंगे ओपन करके। तो करने के बाद मैंने पहले इंस्टॉल कर दिया। तो अभी देखिए ये कंप्लीटली हो गया है। अभी हम लोग जाएंगे फाइल पे जाएंगे, एग्जाम्पल पे जाएंगे, जाने के बाद नीचे आएंगे, आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज टू टीवी। तो यहाँ पे जाके यहाँ पे कुछ लाइब्रेरी का जो फाइल है वो हम लोग यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे जाने के बाद हम लोग जो कि एनटीएससी पल, इमेज, यहाँ पे हम लोगों को अलग अलग का पिक्चर मिल जाएगा। तो पहले हम लोग डेमो एनटीएससी पे जाएंगे। जाने के बाद यहाँ पे जो प्रोग्राम है इसको डायरेक्ट अपलोड करेंगे। लेकिन अपलोड करने से पहले यहाँ पे जो टीवी का जो हेडर फाइल है इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको पहले का जो स्लैश है उसको हम लोग डिलीट कर देंगे। तो करने के बाद यहाँ पे हम लोग एक जो कि स्लैश देन यूज करेंगे, उसके बाद हम लोग इसको डिलीट करके ग्रेटर देन इसको यूज करेंगे। तो करने के बाद यहाँ पे ये हो गया। अभी हम लोग इसको अपलोड कर सकते हैं। तो अपलोड होने के बाद ये पिक्चर दिखाएगा इस प्रकार से। तो जब भी इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप लोगों को पिक्चर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपको खुद का पिक्चर डालना है तो इस पर आप यहाँ पे जा सकते हैं। जाने के बाद देखिए ये जो फाइल है इस फाइल को हम लोगों को बदलना होगा अपने खुद के पिक्चर से। तो वो पिक्चर हम लोग ये फाइल पे किस प्रकार से कन्वर्ट कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को जाना होगा, इस फाइल पे जाना होगा। तो यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर पे जाके ये जो लिंक है ये वीडियो के नीचे मैं दे दूंगा, जो प्रोजेक्ट है इस पर दे दूंगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे चूज फाइल, जो अपना खुद का पिक्चर है वो हम लोग चूज करेंगे। तो चूज फाइल पे जाके कोई भी पिक्चर हो, जो हमारा जो पिक्चर है वो अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे दे रखा है, इसका साइज भी इसमें दे रखा है कितना साइज का होगा। जैसे कि मैं ये वाला पिक्चर अपलोड करूंगा। अपलोड करने के बाद यहाँ पे दिखा रहा है मैक्सिमम, जो मैक्सिमम है वो 128 इंटू सिक्सटी फोर तक होना चाहिए पिक्चर। तो होने के बाद ये मैं 128 इंटू सिक्सटी फोर का एक पिक्चर मैं इस पे डालता हूं। तो यहाँ पे देखिए 128 और 64 का एक पिक्चर मैं डाल रहा हूँ। तो डेस्कटॉप पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने 128 देखिए यहाँ पे दिखा रहा है 128 इंटू सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे क्लिक करके ओपन करेंगे तो ये ओपन हो गया। या ये ब्लैंक पिक्चर है, तो मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो देखिए नीचे आने के बाद यहाँ पे जो बिटमैप है इसका फाइल हमको मिल गया है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सब सिलेक्ट हो जाएगा। कॉपी करेंगे, करने के बाद इस आर्डिनो प्रोजेक्ट पे आएंगे, आने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद जब भी इसको अपलोड करेंगे तो अपलोड करने के बाद जो खुद का पिक्चर अपने दिया है वो पिक्चर यहाँ पे दिखाएगा। तो अभी इस प्रकार से हम लोग अपना खुद का पिक्चर टीवी पे आउटपुट कर सकते हैं, वो भी आर्डुइनो की वजह से। तो अभी ये Circuit जो है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक टीवी लगा दिया है और यहाँ पे एक मॉनिटर है, ठीक है। तो मॉनिटर वीजीए के मदद से चलेगा और जो टीवी है वो ए बी डी बी आउटपुट से ये काम करेगा। तो दोनों पे अभी इनपुट आ रहा है। तो जब भी मैं आर्डिनो का पावर ऑन करूंगा तो देखिएगा दोनों पे एक साथ इनपुट आएगा, मतलब आर्डिनो के वजह से ये काम करेगा। तो अभी मैं पावर को ऑन करता हूँ।
तो अभी देखिए, अभी अभी देखिए आ गया है। तो यहाँ पे जो पिक्चर दिख रहा है, यहाँ पे भी सेम पिक्चर दिख रहा है। तो दोनों में सेम पिक्चर यहाँ पे शो कर रहा है। मतलब आर्डिनो पे जो पिक्चर मैंने दे दिया है वही इस पे डिस्प्ले हो रहा है। तो बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है ये। तो इस पर मैंने A B A B D B और जो कि बी जी ए दोनों को आउटपुट कर दिए हैं एक ही आर्डिनो से।
तो देखा आपने किस प्रकार से आसानी से एक आर्डिनो के जरिए हम लोग मॉनिटर पे भी आउटपुट कर सकते हैं और टीवी पे भी आउटपुट कर सकते हैं। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। थैंक यू दोस्तों, बाय।